नमस्कार मैं हूँ गौरफ श्रीवास्ता और प्रायम डिवेट में आप सभी का बहुत-बहुत स्वाज़त है इस समय उत्तप्रेश में मानसून सत्य की शुरूबार हो चुकी है और पहला दिन इस्थकित रहा क्योंकि समावलरी पार्टी दरातिरी संगर्स पोतर आई है धन कर दिन सरन का सुरू हुआ तो वहां पर विपच्च और सत्ता पर्च में तीकी नौक जोंग भी हुई अखले स्यादो रणनीती के मताबिक सरकार पर हमलावर रहे स्वास्त ब्योस्थाओं को लेकर बिरुजगारी को लेकर उन्होंने सरकार को घेनने का पूरी तरह प्रया रहा है करोना जैसी महामारी के समय भी अर्थ ब्योस्था को मजबूर किये रहे ना अरे शरीक संख्या में लोगों को इलाज मोहिया कराना यह सरकार की प्लब्दिया है और जिसका गुलगान के बल के भारत में नहीं बलकि ब्यस्थिक परिदस्थ पर भी हो चुका है कई द राव कि यहांं उच्छो पाँ जए ऊपर रहा है निकाश्टनाओ की बात करें यहां दो वार्चोविस की बात करें पयानों की जो गती है बोल लगातार त्य जrá रहे हैं और खास्तर जो घुबार से कुछ ऐसे बयान के हैं जो लगातार बयानों के माध्यम से चर्चा में बने हुए हैं ऐसे बयानवीर के अगर हम बात करें तो सुभास्पा के राश्ट्रडच ओम्पिगा राजभर जो की आज फिर वयान दिये और ने कहा कि अखिलेश को अगर अपने चाचा सिपाल सिंग्यारों की इतनी सीट की जनता थी तो उनको अपनी सीट डे दिन चाहिए थी तो वहीं उन्होंने सपा को दल बिरोधी बताया और ये भी बताया कि जिनका जो धन्ना है ये महेज नोई के नोटंकी था तो मनुष पांडे जो की समाज़ पार्टी के सचीतक से उन्होंने भी सुभास पापा प्रहार करते हुए कहा कि उम्पका राजबर हर तीन घंटे में बयान बदलने बाले नेता है और ऐसे नेतानों की बयानों की कोई तबज्जो नहीं होती है ये हर घंटे में बदलते र होगी कुछ बयान सुनते चर्चा को आंगे बढ़ाते हैं कि मा जिसने बच्चे को जनम दिया बोतल चड़ रही थी गलत इंजेक्शन लगा दिया उस मा की उसी समय चान चली गई क्या मेडिकल निगलिजेंस की वज़े से जाने नहीं जा रही है क्या मेडिकल निगलिजें डोक्टरों की नहीं दबाई चलने देंगे ये खुद मांगे मंत्री बन गए है च्छापा मां मंत्री राजीयव के अंतर इंफ्रस्टक्चर के कारे हों बेहतरीन सिक्सा के केंदर खोलने के कारे हो प्रदेश के अंदर स्वास्त की बेहतरीन सुविधा को प्लब्द करवाने की कारवाई हो या फिर प्रदेश के हर गाउं को बेहतरीन कनेक्टिविटी देने इन सभी कारियों के लिए धनकी कोई कमी नहीं है राज्य सरकार के पास संसाधन भी बड़े हैं, राज़स्टों में भी बिर्दी भी है, करोना जैसे महामारी का सामना करते वे भी, राज्य सरकार ने पूरी मजबूती के साथ अपनी अर्थविवस्ता को भी सुद्रिड करने का प्रियास किया है, पिछली सरकार भाजपा की यहां से प्रस्ताव पास करके भेज दिया, लेकिन दिल्ली में सरकार है भाजपा की, वहां भी पास नहीं हो पाया, जिसको हाई कोटे निरस्ट कर दिया, यह डरामा लोग, सड़कप जो डरामा होने जा रहा है, जब इस सत्ता में थे, तक घरेलू बिजली बिल माप करने काउन रोक रहा था, कोई रोक रहा था, मालिक तो यह थे, पुड़ बहुमत की सरकारती, एक समान अनिवार फिरी सिक्छा लागू करने के लिए काउन रोक रहा था, यह क्यों नहीं लागू कर दिये, जब पुलिस की भर्ती हो रही थी, तब इनको काउन रोक रहा था, कि क पार्टी का नेता बताने वाला कि चार्चा मेर्पूर्ण और बुद्धे पर बात करने के हमें सब मेहमान जोड़ चुके हैं आपको सबको रूबरू करा रहता हूं प्रबक्ता कॉंग्रेस से बर्चोस पांडे अपना पच्छा रखेंगे पबन सियस्तों भाई बर्च पत् स्वागत है तो पहला हमारा सवाल रहेगा वह प्रवक्ता भजपासे रहेगा रहं लुद्ध रहे हैं कि जैसी रणनीती समादवाड़ी पार्टी ने बनाई थी उसी रणनीती पे काम कर रहे हैं पहले मार्च निकाला प्रियास किया हाउस रेस्ट किये गए उसके पाद 19 मार्च को पैदा ल्यातरा निकाली हाला कि बंदरिया बाग चुराहे पर रोक लिये गए और प्र कपूल कल्पना हैं क्या मानते हैं और सक्ट्र में जिस तरह हैं लगातार हम वो सरकार पर हमलाबर हैं क्या करना चाहें गे करेंगे इतनी अच्छी योगीजी की सरकार चल लही और पूरे प्रदेश में अमन्चैन है तो उसमें ब्यवधान कैसे पड़े कैसे उनको मेडिया में दिखना चाहिए तो सारी नवटंकी कर रहे हैं और वो तो समाजवादी पार्टी का आचरण के अनुसार अपनाव काम कर रहे हैं और इसलिए मानी योगी जी असपष्ट कहा कि ऐसे लोगों से क्या बात किया जाए क्योंकि उनके बात करने के उनका आचन ही ऐसा नहीं समाज़ादी पाटियों के लोगों का वो तो दंगा, फसाद, बिवाद, जबकि प्रदेश हित में फत्र को चलना चाहिए उसमें भाग लेना चाहिए था, चर्चा होनी चाहिए थे, बैई 7 इसलिए होता है, जो भी बिशेर है उस पे चर्चा हो, लेकिन चर्चा करना नहीं, क्योंकि चर्चा करेंगे, तो जन्ता उनका इरादा समझ जाएगी न, क्या हो चाहते हैं, तो चर्चा होने नहीं देना चर्चा से भागना और मेडिया में भी बने रहना है, तो उ कर रहे हैं तो दोजार चुवेस में और बाहर हो जाएंगे उसके बाद किसी लाइकी नहीं बचेंगे तो दोड़ा सा लाप चुले हैं हैं अगर जनता ने इनको विरोजगार कर दिया तो यह अगर अछा काम कियो होते हैं तो डॉजार चुछा में हारे पिर सत्रह में यहारे हैं कि सत्रह में YEAR यह कि लचा काम प्रदेश की जनता जानती है कि इनके आने से क्या होगा इसलिए उत्तरप्रदेश की जनता जान गई है इसलिए कहीं पर भी इनके डाल गलने वाली नहीं है और योगी जी एक सुच प्रसासन अच्छा प्रसासन दे रहें जो लगातार देते रहेंगा आगे भी चलेगा पर राम्नावी कहींने का यह यह भी मानते सब्सक्राइब प्रयास कर रहा है पर तर्थ्यात बग राजनीती नहीं हो पा रही है क्या मानते देखे विपच्छ में हैं मेडिया में रहना है विपच्छ मेहत विपच्छ में रहने का भी तुब कुछ अदा करेंगे इनके पास ना कोई इतत्त हैं पताते हैं कि महंगई बढ़ गई विरोजगार इतने लोग हो गए मैं पूछना चाहता हूं समझादी पार्टी के नेता बंधों से कि योगी जी के आने बाद कितने लोगों नोकरी छोड़ दी कितने लोगों को हमाई सरकार निकाल दिया जबकि सरकारी आकड़े हैं कि पांच लाग से ज्यादा हमने नोकरिया दिये हैं और कम से कम 25 से 30 हैंगे आखिरी में यह समाजवादी पार्टी समाप्तवादी पार्टी हो जाएगी और सब खत्म हो जाएगे तरफक्ता सब्सक्रा तारिक भाई पूरी बास सुनिया आप मैं जन्ता आपको चार बार धक्के दे चुकी यह जो बाहर ही हो जाएंगे और आपके नोटंगी ग्रॉडव जह जो आपके और अब लोग रखेशा है जो अन्ता के यह जो आए दो आपके बोले बाए पहूले वह जी जब जन्ता की आवाज विधान सभा के बाहर खड़े हुख उख उख तो वह ओण तो रहर नहीं किन है और ये एक बड़ा काम है चीता आया पीए सल अ जून करकर के बगल नहीं गाओं में कल NDTV ने दिखाया कि एतने बच्चे कुपोशित है थोड़ा सा और जून करते तो शायद वो बच्चे पीछा था था प्रीपोर्ट दिखाई NDTV कि बगल के गाओं में कितनी है तो वो असली ग्राव है और यह ने उपन की है यह तो मैं मान है था कि यह बोल सकते है ऐसे है प्रियावाची बन्मा दीजिए कि विरोग कि इना उता है अब देखिए बाते बहुत है आज मुख रूप से गारव भाई स्वास्त का मुद्धा इधान सभा में दिखा मचे जो मुझे समझ में आए इन्होंने बोला था कि 2017 से पहले कुस्तर प्रदेश में वहां अजीब डेटा मिले सामने आया मैं नीट में में मेडिकल कॉलेजेस होते हैं उसकी लिस्ट एक अभी बैख के उसका एर आफ इस्टाबिश्मेंट भी होता है तो 2015 से जो एर आफ इस्टाबिश्मेंट लिखे हुए वो सत्रह निकल के आरे गव कितने बड़ा जूट है करो भाई मैं अभी जब डिवेंट खतम हो जाएगा तो एक बार देखी जी पधान मंत्री ने कुल-कुल चिलाया कि बारा से सतरा से पहले बारा मेडिकल कालेगते हैं तो मैंने मैं ऐसे ही टेख रहा था अच्छा नीट में सारे सरकारी मेडिकल कॉ अगरा और केजी एंसी कानपूर मेडिकल कॉलेग इस तरीके थे और मतब 16 से पहले मैंने गिना 17 वाला भी चोड़ दिया तब तो और बढ़ जाते हैं तो वह 17 निकल के आए और अभाई ये क्या है इसको कहते हैं चीता जूट चीता जूट चीता जूट चीता जूट कुट वजट आयता गौरोभाई उन्होंने का था कि प्रती पांच हजार आदमी पे एक प्यक्सी बनाएंगे ये जवाब देने के भाध्शपटे मरावकता इधर उदर ना घूमाइंगे और तस हजार लोगों पे एक प्यक्सी बनाएंगे ये योगी सामने एसमेली में का इस हि जन संक्या 22 तरो लेडिया मैंसे 25 है गिंती नहीं करने लोग चाओ आली सजार प्यक्सी हो गए और बाइस हजार प्यक्सी हो गए अभी 3600 प्यक्सी है और 855 प्यक्सी है वची हुई कैसे मनाएंगे पैसा कहां से आएगा क्या सब जनी कुछ बेचेंगे अपना बजट का प कैसे आएगा माएं आप कामाई को कमाई कमाई बढ़ आदी है सरकार का काम कमाई को बढाना दी आप उस कमाई को कहा कहा लगाना आÃ ये देखना जी भरकों सवास्त बढा एक आहम ब्पाद हbilir होग नो जो बचारी होई है ये जो सरकारी डॉक्ट्टर है थे हमारे पास बार बाइस करोर पे जो स्वास्त विभाग है केद्र का वो यह कहता है कि गउरोफ़ाई अगर तीस हजार नोग कही पे रहते है तो वहां एक पीस्टी होनी चाहें और एक लाग के उपर पे जांप होनी चाहें घांब अभी वासत हजार लोगों पे एक PSC है और थाई लाख लोगों पे एक CSC है इन्होंने का दस हजार पे बनाएंगे तो कब और कैसे? वैसे इसका जवाब भाइट परवक्ता बिल्कुल नहीं देगे उ क्या बताएंगे? लाइनाटर, और अरंजेब, नहरू और बजचे हे का इसा बताएंगे स्वास कितना कंभीर उश्चु है और अखलेश यादा साथ ने सीटापुर का भी मुंता उठाया अच्छा पर यह बताएंगे और यहिंब बाते गोरांपाईगे योगी साब ने कहा कि समाजवादी नियमों का पालन नहीं करती है यही को कहा ना बिलुकर कहा है किस नियम के तहट गोंडा में कस्टोरियर डेच में एक नलके को फाटा ला नियम है कोई मारने का सरकार बताएंगे पुलिस तो आभी के डिपार्टमें आती है ग्रह आभी के पास है जवाब दीजिए की कि दो फिट की टोटी से लौज लगषके, किस नियम के तहट वो आजमी मर जाता है और किस नियम के तहट, पुलिस का स्कुड़ई में लोगों को जान से मार जाता है करके जवाब लेता हूं जवाब लेता हूं हमाँ सर बर्जस पांडे मौजूर हैं कॉंग्रेस से परचस भाई सत्ती की सुरुबात हो गई हाला कि यहां पर जो चड़्चा आपकी संगड़न की भी है क्यों निकाय चुनावा वाने बाले हैं तैयारी कैसी रणनीजी क्योंव यह क्योंकि समाली पार्टी तो दन्ना के माध्यम से सट्र के माध्यम से अब अपने आप को स्थापट करने में लगी हुई है कि जनता को दिखाना चाहरा है कि हां अब बात होगी और सरकार अगर गणर करती नहीं तो सरकार को घेनने का पूरा प्रयास करेगी को गड़ेस क कि मैं आपकी बात का जवाब देने के पहले में भाजपा कि अपने प्रवक्ता साथी को बड़ा ही दिल से धन्यवाद करना चाहूंगा कि इन्होंने दो बात एक्सेप्ट की पहली तो यह कि विपक्ष है तो काम सड़क पे आएंगे तो इन्होंने मान लिया आज कि विपक जिसके सदस डेलिगेट्स बनाए गये हैं जिसके माद्यम से होने वाला चुनाव है उसकी कल बैठक थी राष्टे द्यक्ष के चुनाव के लिए उसाथ हम प्रदेश अद्यक्ष को भी बनाना है तो उसमें हमारे तरफ से यही प्रस्ताव पारित हुआ कि हम प्रदेश जिसे वीचायों से हमारा प्रदेश अद्यक्ष बनाएं उनके नित्त में हमारा प्रदेश काम करने को तयार है और राष्टे अधष के लिए हमने एक सरुसमती से विदेश पारित करके भेजा कि हमारे नेता आदरैसिर राहुल गांदी तो अब हमारा 18 अक्टूबर को रिजल्ट आना है तो उसकी चिंता बहुत नहीं कोई लेट नहीं इस देश में किसी भी काम को करने के लिए कभी कोई लेट नहीं होता है जब भी आप जागे तब सवेरा होता है तो आप हमारा निकाहे चुनाओं में प्रदर्सन देखेंगे बड़ा बेतरीन दिखने वाला है और हमेशा हमारा प्रदर्सन बेतरीन रहा है हमारा जो मुद्दा है इस निकाय चुनाओ में वो सीधा सीधा है कि हमारे जो जूत मन्त्री है भारत सरकार को में हमारा जो मुद्दा है जिस प्रकार से आज अडानी 2014 में 609 अस्थान पर थे आज 2022 में तीसरे अस्थान पर आ गए हैं वहीं भारत विश्व के भूख सूचनांक में 2014 में 55 अस्थान पर था 2022 में 101 अस्थान पर चला आया है हमारी इस निकाय चुनाव में यह सबसे बड़ा मुद्दा यही है कि हर घर को रोजगार हर घर को मकान और हर घर को खाने का इंतिजाम कराए जाए रोटी कपड़ा और मकान यही तीन हमारे मुद्दें जिसको लेकर हम नगर निकाय चुनाव म सब्सक्राइब करती है वो संगर्स अभी नजन नहीं नहीं आया है बयान बयाने बचला इंट चला है संगर्स कम नजर आएगा समावी पार्टी शुरू कर चुकी है अगर माने तो माटरी के परबièmeता मोहदे यह कह रहे थे कि उत्तर बर्दिस की सरकार जो है राम राज आ चुका है है सभी को नौज यहां नवी चुकी है прав ही चोरी ही नहीं हो रही हाय नहीं ही ह een छहीं पूरीयों के साथ हुस्ट नहीं हो रहा है है यानि पूरी तरह से राम याज कोगिया है सब रामसे चाद कर तानके सोझाए इखबरानी की कोई बात mayrePR ची है यह वह राम देती है उसको बलाबकार माना नहीं जाता रहापको धाई मेच उसको जला दिया जाता है परवार को उसको बॉड़ी तक नहीं दे जाती है इस तरह की घटनाएं चिन्मियानन जो गिरह राजमंत्री हुआ कर्टरे सेंट्रल गवर्मेंट में अटर दिया जबाद में के सरकार में उस पे एक बच्ची लांचन लगाती है वो आज जिल के बाहर है वो बच्ची आज जिल के अंदर है अभी हटा ने निकला दो बच्चियों के साथ दुसकर्म करने के बाद उनको पेड़ के लटका दिया गया बाद में पुलिस जा गी और उन लोगों को पकड़ा वैप प्रदेश के अंदर थाने के अंदर को बच्चा अगर उसके घर शुलाए जाता हूँ उसकी मिर्ट्र हो जाती है कि यह सब करने के बाद यह राम राज इस भासा में इसको कहा जाएगा यह गवर्ण जी मेरे समझ से परे हो आपके समय से भी परे है जिए पहले निश्पे उत्तर पर्देश में बत से बततर वेश्ता हो चोकी है बारा लाग चोशाट हजार सरकारी लोकनिया है उत्तर पर देश के इंदर इसे चार लाग पैंसाट हजार नोकनिया भी रिक्ज चल लई है 26,000 जो सरकारी अस्पूल्चों वहाँ पे ताला लगा दिया गया है वहाँ पे गउचरादे वाले लोग वहाँ पे गाय और भैस को रखने लगे है डर के मारे बच्चे उस बिल्डी के नीचे बैठते नहीं ते छत कहां से तोट रही है कहां से पानी बैरा, कहां से तुरी दिवाले गिर रही है चिछा कास्तर बत से बत्तर हो चुका है अस्पतालों में पानी चला जा रहा है, मरीज जहां पे भरती है वहाँ पे पानी, कमर भर पानी वहाँ पे बरनाग च्छत चू रही है वहाँ पे डॉक्टर नहीं है, अभी अभी सफा के परवक्ता ने इस बात को बताया आपको, तो उप्तर परदेश कंदर मातर बारा जाँ डॉक्टर है, आप इन बारा जाँ डॉक्टरों से उप्तर परदेश की 24 करोड़ की आबादी को कैसा इलाज दे पाएंगे, हम अगर बिल्षा कम करते हैं, बिल्षा के स्फ़ास्त मन्त्री सहते अंद्र जायन ठाइएंट अच्छा कम करता हैं, उस पर आलिएशन लगा कि शुल में थुष लेते हो, दिल्षा कि अग्र भारदम घ्र्ड ली जाते हैं, तो लिद्वा अगर अंज आशन दॉदे प्रदिया को क करोड़ों पर कस्तुरबा गांदी महिला इंटर कालेश के नापर करूना कान में निकाला आज तक हैसाइटिस की जाच निकर पाई अच्छा एक्स एहम्टो मीटर ले लिजिए आप चाहे ऑक्सी मीटर ले लिजिए तक तर्वो मीटर ले लिजिए सब के ओपर करेंबं 20 पु जवागा तो जवाब करणा लो जवाब ले ने के वहाओ आप लेता हो हमाजराए जुड़ए है सुबास पा से डाब ऑी ओं पिक राजो यहरा जाता है निकार दे रहते सपा के प्रदीया को नो टंकी बताते हैं सपा को दललिरोरी बताते हैं तो मनुश पांडे बोलते है क अलिज्पांडिक बयार क्या कहना चाहेंगे अगे सामाजवाधी पायटी के कतनी कर्णी में उतना अंतर है इछना रामायण में राम और पहले अंतर समझ मनी आया था पहले अंतर समझ मनी आया था अधा रागों अगर जो जनता आपको चुल करके लगनों के विधान समा में बेजा है तो आप विधान समा में सवाल करेंगे या सड़क पे लाउ लसकर के साथ चलेंगे अच्छाए जब आपको सरकार थी को मुड़ा कितना है प्रदेश में बहुत बड़ा मुद्दा था उत्तर प्रदेश में जो है तो आप पर पच्पनी आते क्या है? कि जिस गरीब का केवल मकान बना हुआ है क्या मेरी आवाज जा रही आपके बास? जी बिलकुल आ रही है जिस गरीब का पंजर में जमीन बना हुआ है वहां पर जो पुर्डोजर जा रहा है क्या उसकी आवाज नहीं हुआ है तो आप नूठाएंगे आवाज को सपागे का में पिपच्पनी आते क्या है आप सुनिये आप सुनिये मैं वही तो समझा रहा हूँ जब यह सरकार में थे तो इनको गहाँ गरीब किसान मद्दूर आवाज नहीं आ रहे थे तब सिच्छा रोजगार दभाई विजुली नहीं आता था आप यान आ रहा है जब यह जब बार की सरकार में विजुली माफिर क्यों नहीं किया इनोंने पुझिये कि चार बार की सरकार में जब से इनकी अखिलेशी की सरकार और मुलायम जी की सरकार बनी है उसमें ग्वाल, आहिल और यादो, घड़ोर को छोड़ के बताईए आज उस्तर पर देश में 1471 थाने है कोई ऐसा थाना नहीं है, तो अखिलेश के बिड़ादरी के लोग नहीं मिलेंगे उसमें कहा है एक्रबरदी, कहा है ठियार, आहहां है बंज़र, कहा है पहेलदी आहां कहा है खटी, अब पताईए इं जातियोंग। बादकर पञिकार में है उसके बाद इनोंने क्या थेला किया समाधवाजी पार्टी में, दो हजार पार्ट में आज़र्ये मुलायन सिंग्मेट हो है, अठारा जातियों के एक लीपा पोसा बना करके, अच्छा जारी कर दिया, जी, नोटिफिकेशन चारी करने के बाद, वो अठारा जातिया, ना यस स्टी में नहीं, ना ओफिसी में नहीं, जब उतकर पूब्पजर्या सरकारी खंडी निली, ना तो ओपिसी में भरतके, ना एसी में भरतके, जाले हो गया, जाड़ा ड़के हुए है, जब आप सक्ता में थे अरे वो अच्छा चले गया गई, अबाद बीज़्ये पार्ट तो यही समाजवादी पार्टी की सरकार है उच्छा प्रजाप पती को नहीं आई बहुत जाने के बाद जब प्रजाप के लिए शीट मागा विधान समाह में पच्छी नहीं पत्षी नहीं जा रहा है वह एक परजाप पती को नहीं दिया को नहीं दिया बुदु को नहीं दिया सुष्पा बहुत दर्द हैज भई भाई बवाड़ अघ हम की बात कते हैं पीसपा क演ु कि अ सब देखा आई सब की बात दभी हो रहा है क्या क्या किना चाहें गौरोजी जि यह सुर्थ है और यह राजनितिक दल हमारे बीच में जो भी बैठें है चाहे समाजवाधी पाल्टी हो यह भारतियन्ता पाल्टी हो प्रजाय भार्गों जी की चीराजभर जी की पाल्टी हो जि खासकरके तो अगर आम भाजपा को थोड़ा सभी किनायरे करें तो जो सपपा का और इनका गड़बंदन हुआ था प्राजभर जी का यह स्वार्थ के बल पर हुआ था दोरों का स्वार्थ था सरकार बना लेंगे अखले स्यादों सीम हो जाएंगे इनको सब कुछ दे देंगे बहुत सारे बड़े-बड़े मंतराले मिल जाएंगे अच्छ हुआ है अब भाजबा से हो सकता है क् failure महाघडबंधन की तयारी जो कांगरे कर रहे ची कि एक महाघडबंधन आएगा हम वहाई जो सकता है मजबूती से लड़ाई भी लड़े यह लेखि अज यह सब धरासां ही हो जाएंगे महाघडबंधन और इससाफ क्योंकिё पार्थी हैं जितने राजने तिकदल हैं अगर हम आज बहुते दिन बाद हमने अखलेश यादो जी को देखा अब हम पसंद तो नहीं करते हैं इस अच्छाई है लेकिन आज हमने बहुते दिन बाद उनको सदन में आवाज उठाते हुए देखा नहीं तो कोई लब किसी एक क पारे जो है उनका विकास के नाम पे प्रदेश के नाम पे होता ही नहीं था ठीक है आज लेकिन उनको हमने देखा चाहे गोंडा जनपत की बात करें एक स्यसी बलाक मुझेहना वहां पे हैं वहां पे एक नन्हे बच्चे की जान चली जाती है उसमें उस प्रकड में जो हमा दूसरा उसी जनपत की बात करें दिन ध्यारे हत्या हो जाती है एक नबाब गंज में हो गई समझेगा मेरी वात को आप तो एक भोलू सिंगे हत्या हो गई इसका कहीं कुछ नहीं है एक जिले में अगर एक-एक महिने में दो-दो चार-चार हत्याएं और गुंडा गरती ब विपक्ष का करतब यही होना चाहिए कि जहां आप कम्या हो उसके लिए आप आवाज उठाइए लेकिन ये जो राजनीत के चक्कर में ये केसो मोरिया जी को मुखमंद्री का पदर दे रहे दे ये सब बहुत छोटी मान सकता कहते हैं उस केसो मोरिया तो यह नहीं आने वाले ह वो संगठन के हैं समझेगा आप भारते जंदा पार्टी के अगर पास आना है उसके संकच बनना है तो उसी के तरह से बनना पड़ेगा आपको संगठन पे मजबूती करना पड़ेगा धरातल पे काम करना होगा जंता के बीच में रहना होगा आपके संगठन के पदा दिका सबती है घबांऒ आपको पिमूल एक जागी नहीं राजनीत लेकिन राजनीत के नाम पे जो हम देख रहे हैं ये केवल स्वार्थ विया स्वारत लों फिर फाय। का मेरा नुकसान है इस सबसे हट करके और तेज के भणाई के लिए राष्ट के लिए अच्छी राजनीत करने चीनों को कोशिस करना ची राजनीत करें ठीक ठीक है तर्ट भाई रामना दभाई ते जवाब लेता हो पहले जारण बाई बड़ा नाराज वाई क्या बात है किया यू दर्द दीया है कुछ किये नहीं आपकी सरकार ने चार बार रही है जारव भाई जी एक पक्ष मास होता है इंगा हुंब भीपक्ष दोनों तरफ हुआ हुआ को कह सकते हैं ऐनको खालीगय थाली का बेगन तो आपकी थाली में प्रेंग है तो अब ही की परिशली की है क् जिसले आपको छायी तो आपक 27 अक्शा सावाल सिर्ट में बहुत ही अच्छा सवाल व्यादि है ties कि आपको ज aanगे पड़र्देश लिए 18 कि अजू और एन के लगंग कृए बुट सहर जाए। है शुनिए शुनिए जाप्ते टॉड़िया हूए। अजू इसलिया का अजू झाजवादी भाइटी के जो नौरत नहें उनोंने के जलता है उन्हों झाल जुटा है झालो बाइद करें जिदू लिए झालए नहीं हा जी ज़ा राया है। अब बाइद रहा है। अपर मंधद के गरताना झालए राइवया। अच्छा कि बोला है यारा पर शीर एक रीष्टमूले के रहा करें ये ज़िया। जchaeन को जो प्रभाइज रहा हुंगे आप सभी लोगों से एक निवेधन क्रें गें हम लोगों के बीच में प्रित पाल जी बेठ्ट हुए हैँ आम आदमी पाल्टी से एक निवेदन माँ से हाह जोड़ करेंगे तेश आप पूरा पूरा परदेश पूरा देख रहा है किर पै आई सामत करीए जो आप कर रहे हैं ते आप समझ गहोंगे अरे भाइजा पृताल जी पूरा देश पूरा प्रदेश देख रहा है आप डिवेट पे बेठे हुए है कर दीजेगा भाई पावन जी का आगराया है किर्पया बनायरक्षे प्लीज ठीक है ठीक है तारी बार पूरी करिए अगरा सोचना पड़ेगा आमको जिए लोग गुस्ता आ जाते हैं जी बोलिए जब गए थे कान में बाद करनी है अमेशा कि तो फुछ से कह दें कि शतरा ज कि आंको अउनको नहीं आ जा ख़ना करें ऍामकिया आ इकराश के सर्कार में टामकिया आनी जाए रख्या मंत्री आ अंको नहीं समझ में आ एकाशन जा आएज करीए बाति करना बंद करिये अं आधे करना गए आई अजीए अजी तूधी पावाधे रा माध्या जानीशिता आज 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 आर आजो आजा है दिया सवाज में दों हुआजा आजी आ आज्कार बहुते जिए तो फिर ए जिए कःण वाहना गवायता। क्या सबस्क्राइब गॉले तो भॉकाल बॉले तो भॉक बने अजकाल के यह जाती जाता है। है जे को बॉत जाजर्टी नहीं थाष्ता कर पाई तो पाच हजार पुरिस वालों के भीच पे समाजवादी लोग निकले पर देखें नहीं हम लोग मानने मुनायम सी यादों एक प्रण नहीं पर दो एक जब दो रहा हैं कि अज़ शुरुप धर उल्लय जाकिन अवादीация ञें खेंगे लोग में लांव किम Brd यू़े घ्यरी त्रह्ते छाहती हैं उता खिंज्ड नेजिए ध्यो जेगीए फ मैं अट्रण हमें आप आष्तिस वाल्ज़ेग को की भांजेश्य फिरण ऋढआरे कुल प्रुसिर कपा υस खूर्प्स अरिब हुसी सब्साधर कि पुछान कुल यह और परद super प्रकॉल को का दिए टा देलिख कि m यह वा जिए खाने नोगा घुड़ commit . कि आफ ज़सर एक पुलिस्की वाली यह कॉल जिए तुम्स्ट चोड़ना ऑज चोड़ अब कहा हो पाएगा, नगिता हटे लिफानार गशा मेतले लिफत है जब काने, को सक बहुने के प्सके यह चाल कियातारी नहुत है, मैं में हो जिछिना अऑके है सब्धु टेमां अब सेग्य है मैं सब्सकारी एक एक राम नवाजबहाई बड़ा भ़ा बड़ा नाराजगी है और सभावालोंसे और सुबासपह बाले नाराज है जोग वे शुत इमारी प्लिच कर दो चुप्र होगया होगया वो तो निदा उन्ड़ कर दो पोड़िएगो रामना चाहरा जेह बोलिए अबी यह यह जोर पाटी के मित्र कह रहे थे कि 2017 से पहले 12 मेंटर कालेज थे यह तो आज मानी मुखंतरी जी ने भी विदानसवा के अंदर बोला अच्छा है दलत है नहीं सुनिए 2017 के पहले 12 मेंटर कालेज थे और पांच सालों में 43 मेंटर कालेज चालू है अठा मलब जो काम कर रहे हैं और 18 मेंटर कालेज ने बन रहे हैं और 2024 तक हर जिले में एक मेंटर कालेज होगा यह हमारी सरकार का काम पूरा हो रहा है इसलिए सिछा और स्वास्त के बारे में तो समाजवादी पार्टी लोग चिंता न करें क्योंकि वो चिंता करने के लिए उत्रपड़ जंता ने अधनी योगी जी को समुर्थन दिया है तो चिंता हम करेंगे रही बात कानून विवस्था की तो समाजवादी पार्टी के लोग अच्छी तरह जानते हैं कि इनकी सरकार में अपराधी अपराध करने बाद च्छाती खोल सरकोर घूमता था लेकिन किसी अपराधी हैस्यत ने अपराध करके सरकों पर घूम गया तो उसकी च्छाती पर पुलिस गोली चलती है यह समाजवादी पार्टी में था इनके हाथ अपराध करिए खुले आम घूमिये और किसी समाजवादी पार्टी ने था कि परती है यह वो जिल जाता है और को जगे नहीं अच्छा ठीक और अभी आम आधी पार्टी के कह रहे थे कि उत्तर प्रदेश कुछ है ही नहीं अच्छा है यह राजनेतिक बेसरम लोग हैं इनको हम कह सकते हैं पताते हैं कि हमारे दिल्ली में बिद्याले अंतरास्टी अस् और बताएंगे क्या कि 48,000 स्मार्ट क्लासेस और यह कर दिया वो कर दिया लेकिन पूरे दिल्ली में एक बिद्याले नहीं बनाये नहीं और अभी ओंपरकास राजभर जी के साथी बहुत बिचारे परिसान थे तो परिसानी निच्चित रूप से है पियोगी जी की सरकार मे मंतरी थे इन्हों ने गरवड किया योगी जीन उनको बरकास कि बाहर कर दिया फिर जाके पैर पकड़े खिले कि जो है हमको सामिल कर लिजे महां भी कुछ दिन गाड़ी वाड़ी सब इनको मिली थी तमाम पैसावसा इनको मिला था अब वो लगा कि यहां में नहीं काम बना फिर वहां से छोड़ कि योगी जी के पास आने लगे लेकिन जब उत्तरप्रदेश की जनता ने आपके गड़बंदन को नकार दिया और हमारी पूर्ण बहुमत की सरकार है तो हम क्यों आपको सामिल करेंगे आप जाइए क्योंकि ओपी राजभर जी राजनेतिक सब्सक्राइब करेंगे जिस प्रकार से फुल्याम आरोफ लगा रहें कि एक भी यादो थानेदार नहीं अरे एक बार सोच लिए योगी जी की सरकार है यहां को जाती धर्म सरकार नहीं चलती है इहां सब का साथ, सब का विकास, सब के बिस्वासर कर चलती है अच्छे अहर जिले में यादो थानेदारी मिल थानेदार मिलेंगे अब इनको नहीं दिखते हैं अब योगी जी को बड़ नाम करने की ऑश्कता आब को नहीं है क्योंकि बिteilना आपके सहारे के भी हम सरकार मे थे वो तो भारती जन्ता पार्टी के बिद्वलों ते नेता बन गए वना पूरी जिंदगी से लड़ते लड़ते बुढ़ापा आ गया तो इसलिए योगी जी को जन्ता ने जिताया है और उत्तर प्रदेश में सरकार जिशित रूप से जन्ता के हितों में काम कर रही है और स अगर भारती जन्ता पार्टी के लिए तो यादो उनके साथ भी है और बहुत समाजवादी पार्टी लोग उनको अपना एधिकार समझते हैं कि यह हमारे हैं लेकिन आपने देखा जिश्युनाव में इनको आइना दिखा दिया इसलिए यादो समाजके कि पड़ी करने से अच्छा है कि आप देखे कि जो लोग राश्ट के धाराम जुड़े हैं उनके साथ रही है काम होने देजिए तेरह भाई की बाते सुनिया आपने उन्होंने का प्रतास राजबर सोहल फोड़े थे कि जो कि इनने निकाला था अब तो वहीं बता रहा हूं हमने लोग सभा के चुनाओं में अप्रहल में ही छोड़ दिया था अच्छा हमने लगणों का का आप जानकारी नहीं परकास किये गए थे यह तो परकास किये गए थे अब इनको द अभी आप देखिए भर राजबर को जो है तीन अपरेल 2022 को इलाहाबाद हाइपोट ने यह आदेश दिया था कि उत्तर प्रदेश की सरकार केंद सरकार मिलके दो महिने के अंदर में जो है अनसुची जाद में सामिल करें हमारे साथ ही बता देए यह इलाहाबाद मानने इल ओना आधिन की नहीं इसके जवाब नहीं जेखे आधिनों है जो थे क्रिक वाह एक कि भाती की बात अभा एक साल छे जो है भरती की बात हो इसके इसमें जो खामी जो चहँडा अने ऑन कर गो गयो जिए तरverse लो हनातें में को छो हूट इसाट कर ऑसका हूए है अगर इस बात को अम्रकार करते हैं, तो इनके पेट में गुड़गुड़ी होती है. इसलिए गुड़गुड़ी होती है. मैं फिर कह रहा हूँ, मैंने कहा आप पुमे अपने बात पर कायम हूँ. उत्तर बुर्देश सरकार ने जो भूम अभियाओं के खिलाप तारवाई करने के जो आदेश चारी किया, उसका मैं स्वाइच करता हूं, लेकिन आपने नाश्ट के सुना नहीं, लेकिन भूम अभियाओं के आड में गरीब कमजोर लोगों के घरों को दाया जाना है, उसकी म का मकान है, जी बलकूल, उसके में काज़ मागों के कांगर दिया जाएगा, क्या? नहीं मिलागा बलकूल, अब बताईए, उसकी जर्चा कर रहा हूं, सरकार काम करें, हम काज़श करते हैं, समाजबादी काम करती थे, उसका माग करते हैं, मैं कि लगर बात आती है, जी, पर किनल में पत्या है हमने में उन्स सचना व स्वाइज खेल कें buttons कर दोति को सब्सक्राइब अजयर प्रप आपको जंता ने चुना है अब दढ़ने वाली है देखिए आप युबाई है मिसीर रूप से हमारे देश में कुछ दिन पहले चीतों की बहुत जादे ही चर्चा चली है मोढई सरकार चीते लाई है पहले चीते का नाम है बेरोजगारी दूसरे का का महँगाई तिसरे का नाम है और रहीं है करके फूट डालो अंग्रेजों की नीति पे क्योंकि हमेशा या अंग्रेजों केडिला जी फालो करते रहे हैं जब अंग्रेजी ऑंग्रेजी हुकूमत की महरानी जब इस देश को इस दुनिया को छोड़ कर जाती है तो हमारे देश के जन्डे को जुका कर उनके सम्मान में जुकाया जाता है यह इनके अंगरेजी मान सकता को दर्शाता और इस बात की पूस्टी करता है रोजगार की यह योगी सरकार जो है पांज लाग करोनों का खर्चा करके बहुत बड़ा करके और ढो़ जन करके डोल पीटते हुए Investor Summit की उस Investor Summit का नतीजह आज तक क्या निकला। एक भी, एक भी Investor Summit में आया हुआ व्यक्ति अभी तक रोजगार की उमीद लेकर कि उत्तरपधेश में नहीं आया है। युवाओं को प्राइवेट सेक trench में उसको सानौराइब करते हैं उसमें नोगों कोई कारवाई नहीं की और मनमाने ढंग से शेमें नुक्तिया कर डाली आ्धों पता दो जंगल राज की इनकी सरकार में जंगल राज इस कदर बढ़ चुका है कि मैलाओं के उपर अत्याचार जिस प्रियंका गांदी नहीं प्रियंका जी उस समय विदेश में उनकी नानी जी एक्सपायर की थीक लखी पुरखीरिय में हमारे कॉंगर्स पार्टी का प्रतिनिदी मंडल सतीश आजमानी जो कॉंगर्स पार्टी के उपाध्यक्ष रहे और कोशाध्यक्ष है वह वहाँ पर गये क्योंकि वह उससी कॉंसिट्टिवेंसी से आते हैं उनके बाद हमारी आधर्णिया नेता विप उठा वहाँ पर जमीन के खरीद फरोग जिस प्रकार से की गए थी किसी से छुपा नहीं है और माफिया राज इस कदर यहां पर है कि माफिया एक विसेश जातिका होता है तो क्रिकेट खेलता है और उस तरीके से माफियाओं के नाम पर कोई और विसेश जातिका होता तो उ उनकी जो कमाई थी पूंजी थी पेंशन के माध्यम से अपने बुढ़ापे को जीते थे उस पेंशन योजना को वापस लाइए हमने क्या बात आप करते हैं राजस्थान और च्छतिस गड़ में हमने बहाल कर दिया पंजाब में हमने बहाल कर दिया था और अभी जो है हिमान अब गुजरात में हमाई सरकार आएगी वहाँ भी सबसे पहला साइन पेंशन योजना को बहाल किया जाएगा ठीक है पर भाई अपनी बार रखी पर प्रमुन भाई की बार लेता हूं पर दिल्ली में दिल्ली सरकार जो है बहुत सिच्छा के असतर पर पूर स्कूल को यह देखना चाहिए जिसको के जरिवाज ने बनवाया हो यह मनिस्त वसदिया ने बनवाया मादा रखिए अरे मादा रखिए सुनीजे दिल्ली का पूरा सच सुनीजिए खर्च पले के जा रहा हुआ हुआ है और दिल्ली सरकार चलाती है अच्छा ने बनाया है वहाँ पर दिल्ली के सब्सक्राइब करता है ने का फर्च है जो कजिर्वाजी ने बनोहा हो तो दिल्ली की सब्सक्राइब क्या करती है वथो दिल्ली के बिद्याले के अंठी में बता पाएंगे लिए निकी सरकार अक्सिजन के लिए वोटी सरकार से तखरा आजाती है हाई कोड सुप्रीम कोड में जाकर दिली की एक सास के लिए आक्सिजन सेंटर गर्मेंश थीए ठीक है इस विए आब नहीं रहे हैं इस किया मुल्यांकन करेंगे यहां पर तो स्कूल खिला जारे लगता है कोई श्कूल बनाता है इसके लाभा और वी कई मुद्दे है यहां पर तो सर्थपर घमासान और विपच्च की बात हो रही थी ऐसे लेकिन अभी हम चर्चा कर रहे थे कांग्रेस के प्रवक्ता महुहदेकूं लड़ान पाल्टी पाल्टी कोई भी होता वह एक दिन के लिए आधा जंडा ही जातारीजन ही इसका क्राउन एक्ट 1707 इसके तहत लगभग 54 यह सभी जुकाएं तो उसको हमला आप इंगोर नहीं कर सकते हैं जो हम लोग दाइरे में बढ़े होते हैं तो यह जानकारी होने चाहिए दूसरी चीजा यह है कि आज यह कांग्रेस जो है कि यह जो हालत हुई है धरातल पे नहीं के कारा नहीं तो यह समाजवादी पाल्टी सुभासपा आम आदमी पाल्टी इनकी आउसकता नहीं थी समझेगा क्यूंकि जनता जब उब जाता है किसे एक पाल्टी से तो दूसरी तरफ जाता है आज भारते जनता पाल्टी को हम देख रहे हैं सासन बहुत बढ़ियां चल लई है सासन का तात पर विकास की योजना है हेल्प लाइन बहुत अच्छी चल लए है सुरच्छाएं अच्छी चल लई है लेकिन इसी सब की बीच में एक कड़ी जो है उस पे देखना होगा उसे हम लोग बेरोजगारी कहते हैं ठीक है रोजगार की बेवस्थाएं करना हमें आपको याद है जब उत्तर प्रदेश की पहली सरकार बनी थी आदितना थी योगी जी की पहला बरस हुआ था तो फस्ट इन्वेस्टर समीट हुआ पांच लाख करो रुपया उसमें आया था समझेगा कहां लगा कहां इन्वेस्ट हुआ भी एक सब्तापूर भी हमने माने मुखंदरी से मुलाकात किया था तो उसमें बहुत सारे उद्धोग परवासी हैं जो बाहर रहते हैं उनका प्रतिन मंडल मिला था अब उनकी फाइ साल तीस साल के तुलना करें तो एक जंगल राज हुआ करता था अभी समाजवादी पाल्टी की ने कहा है नेता जी ने कहा है आम आदमी ने भी कहा है जंगल राज लेकिन उस समय जंगल राज हुआ करता था आज कहीं न कहीं वो राज है जो हम आप नहीं कह सकते हैं भाई स सुभाजपा और अखलेस यादो जी ये दोनों की बीच में जो तालमेल में गड़बर हुआ है ठीक उसके पीछे केवल एक ही मुझा तूटी गया है अब ये जो पर्थम इस समय जो दिरिस्ट्री चल लही है इस समय का जो माहौल चल ला है उस समय महागडबंदन बनके का दो हजार चोबीस से पहले निश्चित है समझेगा अब दो हजार चोबीस में जो महागडबंदन बनके आएगा उसको कमजोड कैसे किया जाए समझेगा सर ये उसकी परक्रियाएं चल लही है हो सकता है आम आदमी पाल्टी भी बढ़िया मेहनत कर रही है वो भी आए ले उसकी जाचे होनी चाहिए भारती जनता पाल्टी से तो हम यह कहेंगे सरकार से कहेंगे किसी पाल्टी की बात नहीं है ऐसी विद्यानों का जाच कर रही है कि कहां से मन गया इतना पैसा कहां लग गया भई ठीक ठीक आप सभी मेमानों का भवो जुड़ने के भवो धन्नवाद तो यहां पर चर्चा थी बिरांसबास सत्त के घमासान पर और जस्तर से समाज़वारी पार्टी लगातार सरकार को घिनने का प्रयास कर रही है तो सबसे मड़ी समस्य यहां पर यह भी है कि समाज़वा पर लगाता बयान दे रहा है और लगातार उनकी नीती भी अब जहां यह तरफ बेपच्छ सरकार को घिनने का प्रयास कर रहे हैं आने बाले समय में क्या गडबंदन होगा 24 की चुनाओं कैसे लड़ा जाएगा मां गडबंधन चैसे बनेगा कितने लोग अस गडबंधनों सामिल होंगे कितने लोग उस गडबंधने एंखिलाप रहेंगे ये बक्ष बताएगा पर एक बात तो साफ है बयानबाजी होती है राजनीती होती है पर कईने के जनता की मुद्दों कर उतना ध्यान ने लिया था जितना कि दिना चाहिए बेपस्ट की भूमिका रहती है कि अगर जनता के लिए कोई बात कमी आ रही है यह सरकार कम ध्यान दे रही है, सरकार को कहीं पर आपको सलाज देनी चाहिए तो अश्के लिए धरातरी संगर्ष भी जरूरी है सथ भी जरूरी है घमासान भी जरूरी है कि वल बयान की राजजीती और ट्वीट राजजीती से काम निच्टने बाला है। अगर बास्तब में हम चाहते हैं कि सरकार जनता के लिए बैतर करती है अब कारकाल आ चुका है और पांच साल कारकल चलाना है पर बेपस की भूमिका भी यहां पर आवस्सक है कि सरकार को मुद्दों के पती गंबीर करें और आपनी जो भूमिका है उसको बुरी तरह नर्वाह करें तो आज सी चर्चा में अतना ही मुझे रिवनती नमस्कार अब देख रहे हैं प्राइब